हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने ही YouTube channel self study with Kundan Kumar में। आज जो हम पढ़ने वाले हिस्ट्री चैप्टर छः, जिसका नाम है भक्ति सूफी परंपराएं। और आपको बता दें कि चैप्टर वन से लेकर पाँच तक का हो गया है, और जिसने भी नहीं देखा है जाके देख लीजिए प्लेलिस्ट में उसका लिंक, मतलब प्लेलिस्ट में नहीं, इस चैनल पे जाके देख लीजिए ताकि आपको अच्छा से अच्छा समझ में आएगा। और एक और सूचना दे देते हैं, अगर आपको एक से चैप्टर पाँच तक देखने में कोई हर मतलब नहीं देख पा रहे हैं तो आप सीधे एक से लेकर पाँच तक का टेस्ट सीरीज देख लीजिए ताकि आपको अच्छा से अच्छा उसमें से नॉलेज हो जाएगा, और देख लीजिएगा तो आपको अच्छा रहेगा। चलिए, और यह जो क्वेश्चन जो हम लाए हैं आज, यह most V V I question objective, जो क्वेश्चन हम लाए हैं यह पूरे एग्जाम लेवल का है और ये 12th class में अच्छा से अच्छा नंबर लाने में आपको सहयोग करेगा, तो इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। हाँ, अगर आप मतलब 2022 या 23 का एग्जाम की तैयारी करते हैं, चैनल को Subscribe कर लीजिए। और ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं, मतलब ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो क्या करना होगा, इस यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लीजिए। उसके बाद हम बता देंगे कैसे ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। अगर Bihar Board की तैयारी करते हैं ये भी कर लीजिए। चलिए, ये आपको ये पीडीएफ फ्री में चाहिए, कोई पैसा नहीं। और स्पेशल टेस्ट देना चाहते हैं तो ये Telegram ज्वाइन होना होगा, वो हम आप, आपको लास्ट में बताएंगे कि कैसे टेस्ट मतलब ज्वाइन हो सकते हैं Telegram से, या हम बीच में बता देंगे कहीं भी। ये देखिए आपका लोगो हो गया, यूट्यूब चैनल का नेम हो गया। चलिए हम अपने पास फर्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं और आपको बता दें कि ये जो भी क्वेश्चन आए हैं ये पूरे एग्जाम के लेवल के हैं और selected objective question, इसे एक रति भी स्किप मतलब स्किप किया ना तो समझिए कि आपका एक दो नंबर इसे ही रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, तो इसे शुरू से लेने तक जरूर देखिए। तो चलिए हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए इसमें आपके फर्स्ट क्वेश्चन आ गया कि अकबर ने टोडरमल को दीवान अशरफ कब नियुक्त किया है। अब देखिए ये जो अकबर है ना, उसने टोडरमल को क्या किया, दीवान अशरफ नियुक्त किया था। तो ये कब किया था, तो ये पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। कब क्या था, पंद्रह सौ तिरासी। बी हमारा राइट आंसर है। जितने लोग बी लगाए हैं उन सबका बहुत है। और देखिए बहुत स्टूडेंट क्या हो गए, ए लगा रहे हुए, तो ए जितने भी लोग लगाए हैं उन सबका गलत है। हाँ, इसमें ये पूछा जाता कि अकबर ने दीवान अशरफ की शुरुआत की, तो ये आगे चलिए हम बताएंगे कि कैसे इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये हमारा बी हमारा राइट आंसर। आप बहुत स्टूडेंट ए लगाएंगे तो ए लगाने वाले गलत है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने दो नंबर क्वेश्चन है कि औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया था, और ये जो भी क्वेश्चन आया पूरा सिलेक्टेड है, इसे मतलब हर बार पूछा जाता है। अपने विश्वास से तो क्वेश्चन बैंक देख लीजिए, उसमें भी यही क्वेश्चन आता रहता है। तो पश्चिमी भारत में या उत्तरी भारत में, पूर्वी भारत में, दक्षिणी भारत में, तो हमारा राइट आंसर क्या होता है, ये हमारा ये क्या है, तो दक्षिणी भारत में ये इसका किन क्या, तो औरंगजेब ने अंतिम अंतिम भाग बिताया था। चलिए हम यहाँ से कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, क्या कलर यहाँ से थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, कोई कौन सा कलर ले ले, आ, ये देखिए ये नहीं लेंगे क्या, ये ये भी नहीं अच्छा, कौन सा कलर ले, लाल ही ठीक है ना, रेड वाइट, चलिए ब्लैक ले लेते हैं। चलिए ये आपके तो पता चल गया ना कि डी हमारा राइट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। और ये ब्लैक बैकग्राउंड चेंज कर दिया है, ब्लैक बैकग्राउंड से आंख पे बहुत असर करता है पीडीएफ बनाते हैं तो। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन है कि जिसका भी आंसर पता है तो फटाफट कमेंट करते चलिए। कितने भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था, ये भारत का प्रथम मुगल शासक बोला जाता है, कौन है, तो ये बाबर थे। ए हमारा राइट आंसर है। जितने लोग ए लगाए हैं उन सबका अभी तक तीन में तीन अभी तक सही है। और आपसे पूछा जा सकता है कि बाबर का जन्म कब हुआ था, ठीक है, तो ये भी पूछा जा सकता है कब हुआ था, तो चौदह सौ तिरासी में किसका जन्म हुआ था? बाबर का जन्म हुआ था। चलिए हम आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन में। देखिए जो भी क्वेश्चन एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन के साथ या डिटेल के साथ या कॉन्सेप्ट के साथ जो भी पढ़ाने वाला होगा वो हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है, और जो नहीं होगा वो हम नहीं पढ़ाएंगे। देखिए अब इसी में देखिए अकबर ने दीन इलाही कब शुरुआत किया, ठीक है। देखिए इसमें बोला जाए कि अकबर ने दीन इलाही कब शुरू किया था, तो ये क्या होगा? तो पंद्रह सौ बासठ, पंद्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ उनहत्तर, पंद्रह सौ बिरासी। तो इसमें राइट आंसर क्या होता है? ये पंद्रह सौ बिरासी ये होगा डी। और जो आप सौ लगाए हैं दिखा देते थोड़ा सा वेट, ये जो लगाए हैं ये गलत अगर लगाएंगे तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा राइट इसमें शुरू किया था, ये कब नियुक्त हुआ था, ठीक है, तो इसमें कोई कन्फ्यूज नहीं होना है। चलिए ये आप आगे चलते हैं। ये आपके सामने सात मतलब पाँच नंबर के कि ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? <clears throat> तो ताजमहल के बारे में बता रहा है, तो क्या अकबर ने, जहांगीर ने, शाह औरंगजेब ने या शाहजहां ने? तो ये ताजमहल का जो निर्माण करवाया कौन किया? तो शाहजहां ने करवाया था। डी हमारा राइट आंसर है। और यह शाहजहां ने मतलब शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करा था। यह कहाँ पर है? तो आगरा में। पूछा जा सकता है कि ताजमहल कहाँ है? तो आगरा में है। और जो शाहजहां ने यह किस सीमेंट से बनाया था? तो संगमरमर के सीमेंट जो बहुत महंगा मिलता है उससे बनवाया था। और यह किसकी याद में बनवाया था? तो मुमताज़ की याद में, ठीक है। और मुमताज़ का एक ख्वाहिश रहता है कि मेरे लिए कोई कुछ ऐसा बने कि हाँ पूरा दुनिया याद करे, तो वह क्या करता है शाहजहाँ एक ताजमहल ही बना देता है जो अभी तक ही लोग सब इसे याद कर रहे हैं, उसके नाम पर जानते ही हैं। चलिए ये आपके सामने छः नंबर की अकबर ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया, तो ये पंद्रह सौ तिरसठ, पंद्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ पैंसठ, पंद्रह सौ छियासठ। तो ये कब किए थे? तीर्थ यात्रा का बोला जा रहा है कि अकबर था ना जो तीर्थ यात्रा को समाप्त कर दिए थे, तो ये कब किए थे? तो ये आपको फटाफट कमेंट करना है। तो कब किए थे? तो ये पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में ये समाप्त किए थे। चलिए आगे चलते हैं, समझ गए, चलिए आगे चलते हैं। और ये आप आपके सामने सात नंबर क्वेश्चन है कि किस मुगल शासक ने दास प्रथा समाप्त किया? तो, तो कौन क्या आया था? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा था हमारा? क्या होगा? तो ये अकबर किया था। ज़्यादा खासकर आप देखिएगा इस चैप्टर में, छठा चैप्टर है और इसमें लगभग लगभग आपको ज़्यादा खासकर अकबर के ही बारे में पढ़ा जाएगा, ठीक है, अकबर के बारे में और थोड़ा सा है अकबर के संरक्षण मतलब उसके मंत्री के बारे में थोड़ा सा पढ़िएगा, बाकी तो सब अकबर के ही बारे में और बाबर थोड़ा सा मिला हुआ है, ठीक है। तो ज़्यादा खासकर अकबर के बारे में समाप्त हुई थी। तो इसने क्या किया था? तो दास प्रथा को समाप्त किया था किसने? तो अकबर ने। और यह कब किया था? तो पंद्रह सौ कब किया था? पंद्रह सौ बासठ में किया था, ठीक है। और वहीं देखा जाए कि देखिए पंद्रह सौ बासठ में किया था और जजिया कर कब किया था? तो पंद्रह सौ चौंसठ में किए थे। और उन्हें पंद्रह सौ तिरसठ में कौन सा किया थे? तो पंद्रह सौ तिरसठ में, देखिए यही पंद्रह सौ तिरसठ में अभी बताएं कि तीर्थ यात्रा कब समाप्त किए थे? पंद्रह सौ तिरसठ में। और जजिया कर कब किए थे? तो उन्नीस पंद्रह सौ चौंसठ में। और दास प्रथा पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में समाप्त किए थे। देखिए इसमें से भी ऑब्जेक्टिव अच्छा खासा आ सकते हैं, तो इसे शुरू से अच्छा से समझिएगा तब ना, कैसे ही समझ लीजिएगा तो कोई फायदा नहीं है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ये आप आपके सामने आठ नंबर क्वेश्चन है कि दीन ए इलाही संबंधित है, ये दीन ए इलाही किससे संबंधित है? तो आप खासकर पढ़ रहे हैं किसके बारे में? तो अकबर के बारे, ठीक है। तो खासकर सोचिए कि ज़्यादा अकबर के ही हो सकता है, तो इसमें क्या होगा? अकबर, हुमायूं, औरंगजेब या बाबर। तो इसमें फटाफट कमेंट करेंगे, जितने भी लोग हैं फटाफट कमेंट करेंगे। क्या होगा तो क्या होगा? फटाफट कमेंट करेंगे, क्या होगा? तो ये अकबर होगा। बहुत बढ़िया, जितने भी लोग स्टूडेंट ये लगाए हैं उन सबका बहुत अच्छा तैयारी भी है। और हिस्ट्री में जान रहे हैं कि आप सब नाइन्टी फाइव प्लस परसेंट से ऊपर ही उठाइएगा, क्योंकि आपका देखिए अगर हम पे भरोसा है, थोड़ा सा भी भरोसा होगा ना, तो सिर्फ आप अभी से लेकर पढ़ते रहिए, ठीक है। और आपको लास्ट में हम सब्जेक्टिव देंगे और आप सब कहिएगा सब्जेक्टिव लाने के लिए, तो सब्जेक्टिव भी जल्दी ही आन देंगे, ठीक है। और हम सोच रहे हैं कि हड़प्पा सभ्यता से है ना, यार हड़प्पा सभ्यता से जितना भी अब सब्जेक्टिव होने वाला है वो हम कोशिश करेंगे कि जल्दी ही ला दें, ठीक है। अब देखिए, अब नौ नंबर क्वेश्चन की मुगल सम्राट अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? ये जो मुगल सम्राट है अकबर, तो अक, अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो ये 1530, 1545, 1556, 1560। तो ये 1500 कितने में था? ये 1556 में इनका राज्याभिषेक हुआ था। किनका? तो फटाफट कमेंट, किनका हुआ था 1556 में राज्याभिषेक? फटाफट कमेंट करेंगे किसका हुआ था? तो किसका हुआ था? तो 1556 में हुआ था। और आपको बता दें कि अकबर के मतलब था ना, तो 1556 में क्या राज्याभिषेक हुआ था। और यह तो है ना, तो द्वितीय विश्व युद्ध मतलब पानीपत की द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? 1556 में ही हुआ था। और इसमें इब्राहिम अकबर और इसमें था ना कि लड़ाई में हुआ था, ठीक है, तो इसी में इसको कर दिया गया था, ठीक है। चलिए देखिए, इसमें जो है ना राज्याभिषेक मतलब इसको मतलब सम्मानित जीता था अकबर, ठीक है। 1556 में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, उसमें यह जीता था, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। और ये युद्ध हुआ था, आपको बता दें कि अकबर के साथ और हेमू के साथ ही हुआ था 1556 में, ठीक है। अकबर और हेमू के साथ हुआ था विश्व युद्ध। देखिए 1526 में हुआ था, थोड़ा सा रुक जाइए, 1526 में हुआ था आपको किससे? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, तो इब्राहिम लोदी की हार हो गया। और उसके बाद 1556 ईस्वी में हुआ था अकबर और किसके बाद, अकबर और हेमू के बीच हुआ था, ठीक है। तो और 1556 में ही हो गया, ती, तीसरा विश्व युद्ध हुआ ही नहीं अभी तक। देखिए अब आपके सामने 10 नंबर क्वेश्चन है कि अकबर ने अपना मकबरा कहाँ बनवाया? तो ये दिल्ली में, आगरा में, सिकंदरा में, फतेहपुर सीकरी में। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो हमारा फटाफट कमेंट करेंगे। तो बहुत से स्टूडेंट डी लगा देंगे, तो जितने भी स्टूडेंट डी लगाएंगे उनका सगा गलत होगा। तो ये सिकंदरा में हमारा राइट आंसर होगा, तो सी हमारा राइट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? ये जो अकबर है उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो काबुल में, कंधार में, कंधार में, अमरकोट में, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें राइट आंसर क्या हुआ था हमारा? ये हमारा अमरकोट में इनका जन्म हुआ था। सी हमारा राइट आंसर है, तो सी हमारा राइट आंसर है। चलिए ये आप देखिए, अकबर के बारे में बताए थे कि कब उनका जन्म हुआ था, तो कब बताए थे? तो 1542 से उनका जन्म हुआ था, ठीक है। अकबर के बारे में पूछा गया कि अकबर का जन्म, अकबर का जन्म कब हुआ था? तो पंद्रह सौ तो आपको बता दें कब हुआ था, तो ये पंद्रह सौ मतलब इसका जन्म होता है ये अमरकोट में, और यह अभी कहाँ था पाकिस्तान में, वर्तमान में भी कहाँ था पाकिस्तान में, और इनका जन्म पंद्रह सौ बयालीस में उनका जन्म हुआ था, ठीक है, अकबर का। चलिए ये आपके सामने बारह नंबर क्वेश्चन है कि किस मुगल शासक ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया। तो यह किस मुगल शासक था ना जो सती प्रथा पर क्या गया, तो प्रतिबंध लगा दिया था। तो इसमें कौन होगा था, अकबर, बाबर, हुमायूं या जहांगीर। तो फटाफट कमेंट करेंगे आप सब, कौन किया था, तो ये कौन किया था, तो ये अकबर लगाया हुआ था, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। देखिए अब ये क्वेश्चन आपके लिए, देखिए जजिया कर समाप्त किस मुगल शासक ने किया था, ये क्वेश्चन भी भी आई रख लीजिए, बहुत बार पूछा है क्वेश्चन ने, बहुत बार देखिएगा तो बहुत बार ही पूछा है क्वेश्चन। तो इसमें क्या होगा, अकबर, जहांगीर, बाबर या हुमायूं। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, तो हमारा क्या होगा, मतलब जजिया कर बोला जाता है। जजिया कर मुगल शासक कौन, मुगल शासक कौन था, तो अकबर ही था। आप सबको पता भी होगा कि मुगल शासक कौन था, तो अकबर था। और जजिया कर कब समाप्त किया था, तो कब किया था, पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में किया था समाप्त। और तीर्थ यात्रा उन्नीस सौ बासठ, ये सब बताए हुए हैं, पहले भी बता दिए। चलिए ये आपके सामने चौदह नंबर क्वेश्चन कि फतेहपुर सीकरी की राजधानी किसने बनवाया, ठीक है, या बनाया, किसने बनवाया था, तो ये अकबर ने, जहांगीर, बाबर या शाहजहां। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, तो हमारा क्या होगा, फटाफट कमेंट करेंगे आप सभी, जितने स्टूडेंट हैं फटाफट कमेंट करेंगे तो क्या होगा, तो हमारा क्या होगा, फटाफट कमेंट करेंगे तो हाँ बहुत बार ए हमारा राइट आंसर, बहुत स्टूडेंट ए लगाए हैं उनसे कहा जितना भी सही है। चलिए ये आपके सामने पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि अकबर का संरक्षण कौन था, ठीक है, इसमें संरक्षण बोला जाए कि अकबर के सामने था ना, उसका कोई मंत्री उंत्री होता है, उसी प्रकार इसका संरक्षण मतलब कोई खतरा उतरा आया ना तो वही रक्षा उक्षा करता था। तो कौन था, बैरम खां, अब्दुल रहीम, मन मुनीम खां या फैजी। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, तो ये हमारा राइट आंसर है, मतलब बैरम खां इनके क्या थे, संरक्षण थे, ठीक है, क्या होंगे, तो ये हमारा राइट आंसर है। और जो है ना वो पंद्रह से मतलब इसे मतलब था ना जो बैरम खां वो पंद्रह सौ छप्पन तक, देखिए रुके जाए हल्का समझा दें, ठीक है, पंद्रह सौ छप्पन में क्या हुआ था, अकबर जीता था, ठीक है, विजय हुआ था। और यह जो बैरम खां था तो कितने चार साल रहा था, पंद्रह सौ साठ तक ही रहा था, ठीक है, इसका संरक्षण रहे थे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ये आपके सामने सत्रह नंबर क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन बता रही हो सब selected Objective question है और इसे आपको एग्जाम में आना है तो आएगा, मतलब जो बोल देंगे आना है तो आएगा, ज़्यादा खासकर रहता है तो आना ही चांस रहता है, ठीक है। और मतलब अस्सी परसेंट मानिए आने का ही चांस रहता है। पढ़िएगा तो अगर चैप्टर वाइज पढ़े तो आपको ही फायदा होगा, बाकी आपकी इच्छा। और आपको बता ही देते हैं कि पाँच से लेकर मतलब एक से लेकर जैसे हम जैसे एक से लेकर पाँच तक कंप्लीट होता है तो टेस्ट सीरीज लाते हैं पचास का, फिर छः से लेकर दस तक कंप्लीट होगा तो इसमें दो गो आन देंगे, और फिर मतलब दस से ग्यारह से पंद्रह तक कंप्लीट होगा तो इसमें तीन गो टेस्ट सीरीज आन देंगे, तब आपको अच्छा से अच्छा बिजोड़ तैयार हो जाएगा, तब नाइन्टी प्लस उठाना तो आसान बात हो जाएगा। चलिए इसमें देखिए अकबर निम्नलिखित देख क्या आ गया, देखिए अब बोला जाए कि अकबर निम्नलिखित में से किस पर, किस राज्य पर अधिकार नहीं कर सका। तो इसमें बोला जा रहा है कि जो अकबर है ना वह किस पर अधिकार नहीं कर पाया, तो मरमार पर, मरवार पर या मेवाड़ पर, जोधपुर पर या चित्तौड़ पर। तो इसमें राइट आंसर क्या होता है, ये मेवाड़ पर अधिकार नहीं कर पाया, तो बी हमारा राइट आंसर है। चलिए ये आप आपके सामने 18 नंबर क्वेश्चन के पानीपत के द्वितीय युद्ध में अकबर के, अकबर ने किसे पराजित किया। देखिए अब आपको बता दें कि पहले ही बताएं किसके किसके साथ हुआ था, तो पानीपत का पंद्रह द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था 1556 ईस्वी में, ठीक है। और यह किसके बीच हुआ था, तो हेमू और अकबर के बीच, जिसमें हेमू की हार हुई और अकबर का विजय हुआ, ठीक है। चलिए ये आपके सामने 19 नंबर क्वेश्चन है कि बाबर ने किस शासक को पराजित करके अपने करके मुगल साम्राज्य की स्थापना की। मतलब इसे बोला है कि बाबर ने किस शासक को पराजित कर दिया, उसके बाद क्या किया, मुगल सम्राट की स्थापना की। जो मतलब ऐसा कौन सा शासक था जिसकी, तो ये इब्राहिम लोदी को क्या क्या हरा दिया था, कौन, बाबर। तो कब हराया था, तो 1526 ईस्वी में हरा दिया था। और आपको बता दें कि 1526 ईस्वी में इसको हराया था इब्राहिम लोदी, तो ये इब्राहिम लोदी अंतिम शासक भी होता है, ठीक है, लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी होता है। और ये प्रथम युद्ध कब होता है पानीपत का, तो 1526 और द्वितीय 1556 में होता है। चलिए ये आपके सामने हो गया। अब आपके सामने 20 नंबर क्वेश्चन है, पूरा 40 ऑब्जेक्टिव है, इसे शुरू से लेकर अंत तक देखिए ताकि आपको अच्छा सा समझ में। या आप 20 क्वेश्चन और बचा हुआ है, तो 20 में बाबर ने मुगल साम्राज्य की नींव रखी। ये जो बाबर है ये कब मुगल साम्राज्य की क्या रखी, नींव रखी थी। तो बाबर कब रखा था, तो फर्स्ट वाली ये क्या कहता है पंद्रह सौ का पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में तो शुरुआत ही किया था, ठीक है, 1526 ईस्वी में मतलब इब्राहिम लोदी को हरा के ही नींव डाली थी, ठीक है। और ये 30 में इसकी मृत्यु हो गया था। देखिए 1530 ईस्वी में किसका, तो बाबर का मृत्यु भी हो गया था, 4 ही साल इसके बाद रहा। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने 21 नंबर क्वेश्चन कि बाबर ने अपने यादें तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखा था। तो आपको बता दें कि जो भी भाषा में लिखा रहता है वो कुछ ना कुछ लिखा रहता है। जैसे अकबर ने लिखा था कुछ भाषा में, जैसे हो गया तो, और अकबर ने फारसी में लिखा था। और ये जो है बाबर किस भाषा में लिखा था, फारसी में नहीं लिखा था, और अरबी में नहीं लिखा था, मुंगे मंगोल में नहीं लिखा था, तो ये तुर्की में लिखा था। तो डी हमारा राइट आंसर है। जितने भी स्टूडेंट डी लगाए हैं उन सब का बहुत बढ़िया है। चलिए ये आप आपके सामने कितना 22 नंबर क्वेश्चन है कि बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है। ये देखिए बाबर के आत्मकथा का नाम क्या होगा आप, ओ माय गॉड, रुक जाइए रुक जाइए, देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो गया लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ देखिए आप कौन था, तो बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है, तो क्या है नाम था, तो ये बाबरनामा या तुजुक के बाबरी या रहेला या इनमें से कोई नहीं। तो बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, जानबूझ के गलत कर देते हैं कि कहते हैं कि बाबर है तो यहाँ पर बाबर होगा, तो ये गलत ही हो जाएगा, ठीक है, ये सब गलत है, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट बी सी डी ये सब लगाएंगे तो गलत है, पूरा का पूरा गलत है। तो बाबरनामा हमारा राइट आंसर, देखिए बाबर लिखा हुआ है और नामा लगा दीजिए तो फर्स्ट यही हो हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए और आपको बता दें कि आपके सामने तेईस नंबर क्वेश्चन है कि स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास किसके समय में हुआ था। तो ये बोला जा रहा है कि स्थापत्य कला का मतलब जब सबसे ज़्यादा किसके शासनकाल में विजय हुआ, मतलब विकास हुआ था। मतलब जैसे नहीं होता कि गाँवों का विकास हो गया, कोई नेता अगर जीत जाएगा तो कोई नेता जब विकास कर देता है तो कोई नेता क्या करता है, बैठा ही देता है। तो यह किस शासक के काल में था ना कि बहुत अथी हो गया था, विकास हुआ, तो शाहजहां के काल में, औरंगजेब या जहांगीर या अकबर के काल में। तो ये कमेंट आपको करना है तेईस नंबर का, ठीक है। जितने भी लोग हैं, ये जो भी लोग कमेंट करेंगे इसका, उसको हम अगले वीडियो में इसका आंसर बताएंगे और आ, उसका नाम भी लेंगे, ठीक है। चलिए ये आपके लिए छोड़ते हैं। चलिए आपके सामने चौबीस नंबर की पानीपत, पानीपत होना चाहिए का प्रथम युद्ध कब हुआ था। तो आपको पहले ही बताया किसका हुआ था, तो पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। किसके किसके बीच हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें बाबर की जीत हुई, इब्राहिम लोदी की हार हुई। और यही देखिए पंद्रह सौ छप्पन इसमें द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, या किसके किसके बीच में हुआ था, किसके किसके बीच में हुआ था, फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए ये तो आपको हम बता दिए पहले भी, चलिए जो बता दिए उसके बारे में क्यों ज़्यादा डिस्कस करें। चलिए वैसे भी समझ में आ गया। अब देखिए पानीपत के दूसरे भी भी आया तो क्या होता था, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी, सी हमारा राइट आंसर है। चलिए ये आपके सामने कौन मुगल बादशाह आलमगीर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसमें कलर थोड़ा चेंज हो गया, मतलब पूरा क्वेश्चन इतना दूर का है, समझ गए। यहाँ से लेकर ऊपर का क्वेश्चन हो गया और यहाँ के बाद आंसर है। तो बोला जाए कि कौन मुगल बादशाह आलमगीर के नाम से जाना जाता है, तो कौन सा है, तो औरंगजेब, शाहजहां, बहादुर शाह जफर या जहांगीर। देखिए आलमगीर के नाम से जाना जाता है, तो आलमगीर के नाम से औरंगजेब कहिए तब या आलमगीर कहिए तब, दोनों इन्हीं का नाम है, ठीक है। और इसे मतलब उसके औरंगजेब या आलमगीर, मतलब औरंगजेब या आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है, दोनों नाम यही कहता है, ठीक है। और ये है ना, जैसे आलमगीर हो गया, ये छठा शासक में था, ठीक है। जैसे छठा होता है ना, मतलब प्रथम में कौन क्या शासन, और शुरू मतलब जैसे प्रथम स्थान, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, यही छठा स्थान पर इनका था औरंगजेब का। और सबसे लास्ट में था शासन क्या था, बहादुर शाह जफर ये था, ठीक है, लास्ट मतलब शासक था। चलिए ये आप आपके सामने सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था। तो देखिए भारत का अंतिम मुगल शासक कौन का है, तो शाहजहां, औरंगजेब, मोहम्मद बिन मोहम्मद शाह या बहादुर शाह जफर। तो आपको बताया है कि भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था, तो ये बहादुर शाह जफर था। तो डी हमारा राइट आंसर है। चलिए अब आगे चलते हैं। ये देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की जजिया किससे लिया जाता था, ये जजिया किससे लिया जाता तो व्यापारियों से, बुद्धिजीवियों से, सैनिकों से या जिमियों से। तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या होगा, तो ये हमारा डी हमारा राइट आंसर होगा। और आपको बता दें कि ये जजिया के बारे में पढ़ना है तो इसके बारे में भी सब्जेक्टिव बनाए हुए हैं, अगर आप कहिएगा तो इसका ला देंगे सब्जेक्टिव। अच्छा खासा समझाया है कि जजिया मतलब क्या होता है कि मतलब था ना उस समय तो जजिया लिया जाता था, जजिया मतलब पैसा वैसा लिया जाता था किसी में, अब अनाज उनाज उपजाए ना खेत में तो उसके बदले में कुछ आपको देना पड़ता था सरकार को, और भरपाई नहीं कर पाने के कारण आपको कुछ और कुछ भी कर देता था, वो हम आपको सब्जेक्टिव में बता देंगे, ठीक है। चलिए।
ये आपके सामने उनतीस नंबर के ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? ये ढाई दिन का झोपड़ा आया हुआ किसके लिए आया? तो घर के लिए, मंदिर के लिए, या मस्जिद के लिए, या मकबरा के लिए? तो इसमें राइट आंसर क्या होता हमारा? ये मस्जिद के लिए आया हुआ है, तो सी हमारा राइट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। ये आप दस ही क्वेश्चन बचा है, दस क्वेश्चन कर लीजिए। अब देखिए तीस नंबर की बीरबल का असली नाम क्या था, ये भी आपके वीवीआई के तौर पे रख लीजिए, आने का चांस रहता है। चलिए हम आपको शुरू में बोल रहे हैं कि जो भी क्वेश्चन है सिलेक्टेड और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके 12th class के लिए लाने में अच्छा नंबर लाने में यह सभी क्वेश्चन बहुत सहयोग करेगा, और नहीं देखिएगा तो आपको अच्छा रहेगा जैसा। तो हमारा राइट आंसर डी, हमारा राइट आंसर मोहनदास था, ठीक है, महेश दास था, सॉरी इसका महेश दास था, किसके? बीरबल का असली नाम था। चलिए ये आपके सामने इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा मुगल शासक स्वयं एक महान कवि भी था। देखिए इसमें था ना कि एक कवि के रूप में भी जाना जाता था, ऐसा कौन सा शासक था मुगल शासक जो एक कवि भी था, तो कौन था? तो आप सब फटाफट कमेंट करें, जितने भी स्टूडेंट हैं, हम देख रहे हैं आप सबका कमेंट कितने स्टूडेंट कर रहे हैं, फटाफट कमेंट करेंगे, जितने भी स्टूडेंट हैं वो फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, जितने भी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं ये तो उन सबका बहुत बढ़िया है। चलिए ये हमारा राइट आंसर है, आगे चले। चलिए ये देखिए अब आपके सामने खनवा का युद्ध कब हुआ था, तो 1526, 1527, 1528, 1529, तो ये हुआ था 1527 में, ठीक है। 1527 में कौन, देखिए इसमें था ना तो बाबर ही सब बेर जीता था, बाबर 1526 में भी जीता, 1527, 1528 मतलब 1528 में भी, 1529 मतलब ये चार चार बेरी बाबर जीता है युद्ध, और चार चार बार जीतने के बाद 1930 में उनकी मृत्यु हो जाता है। किसका था? बाबर का। और 1526 में प्रथम विश्व युद्ध में जीता है, और खनवा के युद्ध उन्नीस सौ सत्ताईस में ये सब युद्ध लड़ा जाता है। देखिए अब कहा जा रहा है कि तैंतीस नंबर के मोरलैंड के अनुसार सोलह सौ ईस्वी में भारत की जनसंख्या थी। अब बोला जा रहा है कि मोरलैंड है ना, उसके अनुसार सोलह सौ ईस्वी में भारत की जनसंख्या कितनी थी, तो पचास लाख या पचहत्तर लाख या सौ लाख या डेढ़ सौ लाख। तो आप सीधे खड़े खड़े लगा सकते हैं कि सौ लाख आराम से होगा, ठीक है। तो ये मोरलैंड मोरलैंड सोलह सौ ईस्वी में किया था, ठीक है। और आपको बता दें कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो सोलह सौ ईस्वी में ही हुआ था, ठीक है, ठीक है। कब हुआ था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के तो सोलह सौ ईस्वी में हुआ था। चलिए ये आपके सामने चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि अब्दुल फजल का कत्ल किसने किया था, तो अब्दुल फजल का कत्ल किसने किया था, तो अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब। ये आपको फटाफट कमेंट करना है, जल्दी जल्दी फटाफट, जितने भी स्टूडेंट फटाफट कमेंट करेंगे ताकि आपको अच्छा से अच्छा कमेंट करने में भी माहिर आना चाहिए, ठीक है। तो आपका right answer B I right answer, जितने भी लोग बी लगाए हैं उनसे का बहुत बढ़िया। चलिए ये आप आपके सामने पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन मुगल शहजादी थी जो कवित्री भी थी। अब इसमें बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा मुगल शहजादी थी। देखिए मुगल शासन या शहजादी दोनों एक ही हुआ, तो मतलब इसमें लड़का और लड़की का फर्क है, स्त्री और पुरुष का फर्क हो जाता है। और ये कवित्री थी, ठीक है। तो ये कौन थी, तो, तो ये जहाँ आरा थी, ये हमारा राइट आंसर है। और आपसे पूछा जा सकता है कि कौन मुगल शासक एक कवि था? तो क्या था? तो ये बाबर था, ठीक है। और कवित्री पूछा जाता तो जहाँ आरा थी, ठीक है। चलिए पैंतीस नंबर हो गया। अब आपके सामने छत्तीस नंबर की हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? देखिए ये भी मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव, ठीक है, मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव, ये भी आने का चांस ज़्यादा रहता है। अभी अगला साल भी आया हुआ था, मतलब 2021 में भी देखिएगा तो ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो, तो पंद्रह सौ बासठ, पंद्रह सौ सड़सठ, पंद्रह सौ छिहत्तर, पंद्रह सौ उनासी। तो इसमें राइट आंसर क्या होता है? ये हमारा पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, पंद्रह सौ छिहत्तर में। जितने भी लोग सी लगाए हैं उनका बहुत बढ़िया है ये। चलिए आपके सामने सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? ये लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोधी, बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी या का, काफूर लोधी। तो इसमें राइट आंसर क्या हुआ था? इब्राहिम लोधी था। और इब्राहिम इब्राहिम लोधी को पंद्रह सौ पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर ने हरा दिया था, ठीक है। चलिए ये आपके सामने अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि हुमायूं का भाई कौन था? तो हुमायूं का भाई क्या था? कामरान या अक्सरी अक, अस्करी या हिंदाल या इनमें से सभी। तो राइट आंसर क्या है? जो हुमायूं का भाई है ना वो सभी था, मतलब बहुत भाई, पांच भाई था, चार या पांच ऐसे ही था। चलिए चार भाई था, तीन इसमें चार है भाई था। और देखिए ये आपके सामने उनचालीस नंबर क्वेश्चन कि तुजुक ए बाबरी किसने लिखा? तो आपको पता भी होगा कि हम पहले ही बताए कि तुजुक मतलब अकबरनामा की रचना किसने किए थे। यहाँ पर अकबर रहता तो क्या होता? अकबर होता। और यहाँ पर बाबर देते क्या होगा? तो बाबर ही होगा। अब ऑफकोर्स यही होना चाहिए। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो ये हमारा ये हमारा राइट आंसर है। चलिए ये आपके चालीस नंबर की दीन एलाई संबंधित है। और दीन एलाई किससे संबंधित है? तो ये आपके सामने बाबर, हुमायूं, अकबरनामा और या औरंगजेब। तो इसमें क्या होगा हमारा राइट आंसर? फटाफट कमेंट करेंगे तो ये अकबर हमारा राइट आंसर है, सी हमारा राइट आंसर है। और आपको जितने भी स्टूडेंट अब चालीस में चालीस सही हुआ है तो वो क्या करेंगे, अभी कमेंट बॉक्स में कहेंगे सर मेरा चालीस में चालीस सही हुआ है, तब आप बोलेंगे हाँ कि चालीस में चालीस आपका सही हुआ। हाँ, और जितने भी स्टूडेंट अगर टेस्ट देना चाहते हैं तो थोड़ा सा रुक जाएंगे कि किस नियम की तरफ से आपको करना टेस्ट दे सकते हैं। देखिए आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है, और बेल आइकन को ऑल कर लेना है, ठीक है। और बगल में अगर लाइक का ऑप्शन दिखाई दे तो सभी स्टूडेंट लाइक कर देंगे। और ऑनलाइन टेस्ट देने का तरीका देखिए, बोर्ड परीक्षा के एग्जाम की तैयारी के लिए आप इस चैनल है, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, ऑनलाइन टेस्ट देना है तो आपको बता दें कि अगर पीडीएफ आपको फ्री में चाहिए, ठीक है, और स्पेशल टेस्ट के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, यहाँ पर जाके टिक पिएगा, यहाँ पर यहाँ पर क्लिक कीजिएगा ना तो वहाँ पर लिंक खुल जाएगा। वहाँ पर टेस्ट का भी लिंक दे दिया, दो तीन टेस्ट आप दे सकते हैं जाकर, अभी कुछ टेस्ट लिए हुए हैं आप वो भी दे सकते हैं। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में, और इसे शेयर कर दीजिए, जितना शेयर कर देंगे उतना अच्छा रहेगा। अभी फटाफट अपने दोस्तों को भी शेयर कर देंगे और ग्रुप में भी शेयर कर देंगे। तो बाय, मिलते हैं अगले चैप्टर में।